दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Usha Ki Kiran में। दोस्तों अगर आपके पास में पचास साठ हज़ार रुपये हैं और आप लेना चाहते हैं एक बेहतरीन लोडिंग रिक्शा और आप चाहते हैं कि किसी बैंक से आपका फाइनेंस हो जाए और पाँच से छः हज़ार रुपये की महीने की आपकी किस्त आए, तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं एक ऐसे ही लोडिंग रिक्शा के बारे में आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। उम्मीद करता हूं आपको ये जानकारी अच्छी लगेगी और अगर अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों में भी इस जानकारी को आप शेयर करिएगा। तो दोस्तों कंपनी ने अपने PIAGGIO Ape Xtra LDX को BS6 engine के साथ में लॉन्च कर दिया है। साथ ही मिलते हैं आपको काफ़ी खूबसूरत कलर्स। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इसकी कीमत बताना चाहता हूं। दो लाख इकसठ हज़ार रुपये के एक्स शोरूम प्राइसेस में ये अवेलेबल होंगे पूरे भारतवर्ष के अंदर। अगर हम ऑन रोड प्राइस की बात करें तो तीन लाख दस हज़ार रुपये में आपको ये ऑटो रिक्शा यानी कि लोडिंग रिक्शा इंदौर में मिल जाएगा। फिलहाल दोस्तों हम इस वीडियो को बना रहे हैं अलंकार मोटर्स तीन इमली चौराहे के पास में इनका शोरूम है, वहाँ से। अगर हम लोडिंग की बात करें दोस्तों तो इनके अंदर आप जो है लगभग एक टन तक का माल आसानी से लेके जा सकते हैं। वैसे कंपनी कहती है कि आपको 560 केजी का यहाँ पर माल रखना चाहिए। दोस्तों सबसे जो बेहतर बात है इन लोडिंग रिक्शा की वो ये है कि यहाँ पर आपको मिलता है एक आपको बेहतरीन केबिन, जिस केबिन के अंदर आप धूप में बारिश में आसानी से बैठ करके अपने ऑटो रिक्शा को चला सकते हैं, लोडिंग रिक्शा को चला सकते हैं। साथ ही आपको काफ़ी खूबसूरत और पावरफुल यहाँ पर आपको फ्रंट में हेडलाइट्स मिलती हैं, काफ़ी खूबसूरत आपको मिलते हैं इंडिकेटर। सामने के टायर के ऊपर आपको एक फ्लेक्सिबल प्लास्टिक का आपको जो है मडगार्ड मिलता है जो कि कभी टूटने फूटने वाला है नहीं। सामने की साइड में आपको काफ़ी बड़ा सारा कांच मिलता है, उसके ऊपर एक वाइपर मिलता है जो कि बारिश के समय के लिए बहुत ज़रूरी है। और ऐप एक्स्ट्रा LDX की जो बैजिंग है क्रोम फिनिश के साथ में आपको सामने की साइड में मिल जाती है। साथ ही दोस्तों पीछे की साइड में आपको टेल लैंप्स वगैरह जो मिलते हैं वो भी काफ़ी बेहतरीन मिलते हैं। इस ऑटो रिक्शा का जो टोटल वेट है वो नौ सौ पिचहत्तर के जी का है। वहीं दोस्तों इसकी लंबाई की बात करें तो तीन हज़ार एक सौ पैंतालीस एम एम की इसकी लंबाई है। इसके अंदर आपको दस इंच के टायर मिलते हैं, तीन टायर आपको ऑटो रिक्शा के अंदर मिलेंगे, एक टायर आपको मिलेगा स्पेयर व्हील के रूप में। काफ़ी पावरफुल इंजन का यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है जो कि पाँच सौ निन्यानवे सीसी का होता है। वाटर कूल्ड सिंगल सिलेंडर आपको इंजन इसके अंदर मिलेगा। BS6 का इंजन है इसलिए BS6 की बैजिंग जो है वो आपको ऑटो रिक्शा के सामने की साइड में मिल जाती है। चलिए दोस्तों केबिन के अंदर हम देख लेते हैं। यहाँ पर आपको काफ़ी बेहतरीन एक सीट मिलती है ड्राइविंग के लिए, साथ में पीछे मिलता है बैक सपोर्ट और नीचे की साइड में जो जगह है उसका यूज करने के लिए आपको यहाँ पर दे दिया जाता है स्पेयर व्हील। दूसरा दोस्तों यहाँ पर आपको एमारोन की बारह वोल्ट की बैटरी मिल जाती है, यानी कि दोनों ही चीज़ों को नीचे लगा दिया है तो यहाँ पर आपकी जो जगह है उसकी बचत हो जाती है। साथ ही आपको एक पानी की बोतल रखने के लिए भी जगह स्पेसिफिक यहाँ पर मिल जाती है। लेग स्पेस काफ़ी अच्छा मिलता है, यहाँ पर भी आप अपना छोटा मोटा सामान रख सकते हैं। दोस्तों डैशबोर्ड की अगर हम बात करें उससे पहले इस केबिन को रोशन करने के लिए एक छोटी सी लाइट कंपनी ने यहाँ पर इस केबिन के अंदर दे दी है। सामने की साइड में दोस्तों आपको मिलता है काफ़ी बेहतरीन छोटा सा डिस्प्ले, जिसके ऊपर आपको स्पीडोमीटर है, ट्रिप मीटर है, बैटरी के चार्ज वगैरह, इंडिकेटर वगैरह, लाइट वगैरह, सारे के सारे साइन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको लाइट वगैरह के स्विचेज मिल जाते हैं और एक मिलता है आपको यहाँ पर वाइपर, जिसका आप यूज़ बारिश के समय में तो जनरली आप करेंगे ही, और एक मिल जाता है आपको यहाँ पर ग्लव बॉक्स।
यहाँ पर दोस्तों आपको इसके अंदर हॉर्न वगैरह जो है काफ़ी पावरफुल मिलता है। म्यूजिक सिस्टम यानी कि टेप रिकॉर्डर वगैरह लगाने के लिए भी जगह मिल जाती है, साथ ही उसके स्पीकर वगैरह लगाने के लिए भी जगह मिल जाती है। चलिए दोस्तों आप इस ऑटो रिक्शा की थोड़ी आवाज़ सुन लीजिए। तो पीछे की साइड में आपको इसका इंजन मिलता है जो कि काफ़ी अच्छी साउंड यहाँ पर कर रहा है। दोस्तों नया इंजन जो है आपको बी एस सिक्स वाला मिलेगा, यानी कि यहाँ पे आपको फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम पे काम करने वाला इंजन मिलेगा। इस इंजन के अंदर अगर हम बात करें तो पाँच सौ निन्यानवे सीसी का ये इंजन है जो कि नौ पॉइंट चार बी एच पी का आपको पावर देता है। वहीं टॉर्क की बात करें तो तेईस पॉइंट पाँच न्यूटन मीटर का आप इससे टॉर्क मिल ले सकते हैं। वाटर कूल्ड इंजन मिलेगा, सिंगल सिलेंडर डायरेक्ट इंजेक्शन पे ये सिस्टम जो है काम यहाँ पर करेगा। इस इंजन का जो डक है दोस्तों वो लोडिंग जो स्पान है अपना, यानी कि पीछे का जो लोडिंग है, मतलब जो कार्गो बॉडी एरिया है, वहीं पर इसका पॉइंट दिया गया है, जिससे कि आप इसकी जांच पड़ताल कभी करना चाहते हैं तो वो इजीली कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको जो कार्गो बॉडी मिलती है, यानी कि पीछे का जो लोडिंग एरिया है वो मिलता है साढ़े पाँच फीट लंबा और पौने पाँच फीट के आसपास इसकी चौड़ाई आपको मिल जाती है। साथ की, साथ ही आपको इसकी जो ऊंचाई मिलती है वो एक फीट के आसपास मिल जाती है, जिसको कि आप वेल्डिंग का कार्य करवा करके बढ़ा भी सकते हैं। दोस्तों इस ऑटो रिक्शा की अगर हम माइलेज की बात करें तो 30 किलोमीटर से ज़्यादा का आपको माइलेज मिलेगा एक लीटर डीजल के अंदर। और यहाँ पर आपको 10 इंच के टायर मिलते हैं, 8 प्लाई रेटिंग वाले। 3 टायर आपको ऑटो रिक्शा के अंदर मिलेंगे, एक टायर आपको स्पेयर व्हील के रूप में जो कि आपने केबिन में देखा वो मिल जाता है। दोस्तों नीचे की साइड में आपको काफ़ी बेहतरीन ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है दो सौ पैंतालीस एम एम का, जिससे कि आप आसानी से उबड़ खाबड़ रास्ते हैं, ब्रेकर वगैरह वहाँ पे आसानी से निकल जाते हैं। साढ़े दस लीटर का आपको यहाँ पर डीजल टैंक मिलता है पीछे की साइड में ही, राइट हैंड साइड में, जिसको कि आप लॉक भी कर सकते हैं। इस ऑटो रिक्शा की जो चौड़ाई है वो चौदह सौ नब्बे एम एम की है और ऊंचाई है सत्रह सौ सत्तर एम एम की। दोस्तों यहाँ पर आपको ई सी यू मिलेगा, यानी कि ई सी यू के द्वारा ऑपरेट होगा यह नया इंजन। अब दोस्तों इस इंजन को बी एस सिक्स की जो पॉल्यूशन मानक है उसको मीट करने के लिए यहाँ पर आपको सेंसर वगैरह लगाए गए हैं साइलेंसर के अंदर, जैसे कि कैटालिटिक कन्वर्टर वगैरह, जिससे हमारे इंजन से निकलने वाला जो पॉल्यूशन है वो पूरा का पूरा खत्म हो जाता है। इस ऑटो रिक्शा के अंदर दोस्तों आपको मल्टी प्लेट वेट टाइप आपको क्लच मिल जाता है। साथ ही मिलता है यहाँ पर दोस्तों आपको काफ़ी बेहतरीन suspension, hydraulic telescopic shock absorber के साथ में आपको सस्पेंशन मिलेगा, जिसके अंदर आपको हेलिकल कंप्रेशन स्प्रिंग मिलेंगी सामने और पीछे दोनों ही साइड में। तो काफ़ी बेहतरीन ऑटो रिक्शा है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा। और दोस्तों अगर आप इसके किसी पैसेंजर ऑटो का वीडियो देखना चाहते हैं या बजाज के आरी कॉम्पैक्ट या बजाज के किसी भी पैसेंजर ऑटो का वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसका वीडियो मैंने पहले बनाया हुआ है। तो दोस्तों अगर आप इंदौर के आसपास से इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप अलंकार मोटर्स पे जाकर के संपर्क करिएगा और इस ऑटो रिक्शा की जो है प्रैक्टिकल आप जो है जांच पड़ताल करके इसको खरीद सकते हैं। तो आज के लिए इतना, फिर मिलता हूं किसी नए वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।